Hello everyone, welcome back to Tweakandtools. स्वागत है आपका Tweakandtools में। और आज हम लोग देखेंगे कि कैसे किसी डिक्शनरी के अंदर हम लूप चला सकते हैं। डिक्शनरी के थ्रू अगर लूपिंग करना हो तो कैसे उसको इंप्लीमेंट किया जाता है, उस वीडियो में देखने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले एक डिक्शनरी डिफाइन कर लेते हैं। सपोज that ये डिक्शनरी है डी इक्वल्स, यहाँ पे क्या है, सपोज that name, यहाँ पे क्या हो जाएगा, मेरा नाम Vivek. Okay, after that comma लगेगा, फिर सेकंड वन आपका इसमें हो जाएगा रोल, और इसको हम ले लेते हैं इंटीजर टाइप का। ठीक है, रोल नंबर हंड्रेड, ठीक है, बहुत ज़्यादा हो गया, चलिए कोई बात नहीं। अब क्या लगेंगे, एड्रेस ए डबल डी, ठीक है, और इसको हम स्ट्रिंग टाइप का ले लेंगे D E O S Deoria Sadar. Okay, और ये बन गया डिक्शनरी। ठीक है, डिक्शनरी बन गया ये। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, इसके थ्रू लूप करेंगे। सपोज that एक लूप लगाते हैं, ठीक है, यहाँ पे लूप लगाएंगे, क्लियर। जैसे कि फॉर I in D और प्रिंट करेंगे प्रिंट आई, ठीक है, आई को प्रिंट करेंगे। ओके, अब यहाँ पे क्या होने वाला है, देखिए आई को प्रिंट करेंगे, क्लियर। अब बताइए आप लोग कि क्या होने वाला है इसमें, आई की जगह पे क्या प्रिंट होने वाला है। ये जो आई है यहाँ पे क्या प्रिंट होने वाला है, आई जो है वो डिक्शनरी के अंदर चलेगा इन में। तो देखिए जब किसी भी डिक्शनरी को के थ्रू हम लोग लूप चलाते हैं, अगर फॉर I in D यानी इन डिक्शनरी अगर करते हैं, तो आई की जो वैल्यू होती है वो उसकी की होती है, वैल्यू नहीं होती है, केवल की होती है। ठीक है, जैसे पहली बार में इसका नेम होगा, रोल होगा और एड्रेस होगा। ठीक है, Vivek हंड्रेड और डी ई ओ एस ये नहीं आने वाला है। ठीक है, यानी कि अगर केवल डिक्शनरी के नाम के थ्रू अगर हम कोई वेरिएबल लूप कर लेते हैं, जैसे कि I for I in D करते हैं, तो आई की वैल्यू हर इटरेशन में उसकी क्या होगी, उसकी की होगी, पहली की, फिर दूसरी की, फिर तीसरी की, वैल्यू को वो छोड़ देगा। तो इसको रन करा के देखते हैं। ठीक है, पहले पूरा क्लियर करते हैं, अब इसको रन कराते हैं। रन कराने के लिए वही सिंपल कुछ नहीं, एफ फाइव प्रेस करना है, ठीक है, और ओके करना है। ये सेव करने के लिए बोलेगा क्योंकि पहली बार वो कर रहे हैं, तो test dot P Y, okay, replace कर दीजिए। देखिए इसमें क्या आ रहा है, रोल आ रहा है, नेम आ रहा है, एड्रेस आ रहा है, यानी कि जितना भी की था वो आ रहा है, वैल्यू नहीं आ रहा है। यानी डिक्शनरी के थ्रू अगर लूप चलाते हैं, फॉर I इन कोई भी डिक्शनरी करते हैं, उसके बाद आई की वैल्यू को प्रिंट करेंगे तो हमेशा वो की को रिटर्न करेगा। ठीक है, तो अगर मान लीजिए हमको वैल्यू को प्रिंट कराना है तब क्या करेंगे, तो यहाँ एक जुगाड़ लगा सकते हैं। जुगाड़ ये लगा सकते हैं कि यहाँ पे ऐसे कर सकते हैं, डी और ब्रैकेट में आई लिख सकते हैं, क्योंकि आई की वैल्यू तो हमेशा की ही रहेगी, तो हम डी आई करेंगे तो उसकी की के साथ जो वैल्यू होगी वो प्रिंट हो जाएगी। ये कैसे होता है पहले इसके बारे में समझा चुका हूँ, ठीक है। तो अब एफ फाइव प्रेस करेंगे, अब क्या आएगा, Vivek आएगा, हंड्रेड आएगा और डी ई ओ एस आएगा, यानी कि अब की की वैल्यू आएगी, ठीक है, इस तरीके से। देखिए Vivek हंड्रेड डी ई ओ एस, समझ में आ गया। चलिए एक और तरीका है लूपिंग का। सपोज दैट यहाँ पे हम चाहे तो वैल्यू के थ्रू भी लूप करा सकते हैं, उसके लिए क्या लिखना पड़ेगा, D dot values, V A L U E S, values, ठीक है। और आपको पता है डी डॉट वैल्यूज क्या होता है, उसका वैल्यू का लिस्ट दिखाता है। तो अब यहाँ पे ये जुगाड़ लगाने की जरूरत नहीं है, अब डायरेक्ट आई को ही प्रिंट कराएंगे और आई क्या प्रिंट करेगा, वैल्यू प्रिंट करेगा। आई क्या प्रिंट करेगा, वैल्यू प्रिंट करेगा, ठीक है। डी डॉट वैल्यूज मतलब अब ये डिक्शनरी के अंदर नहीं चल रहा, डी डॉट वैल्यूज क्या रिटर्न करेगा, यहाँ पे जो डी डॉट वैल्यूज है ये फंक्शन क्या करता है, ये सारे वैल्यू को रिटर्न करता है। तो क्योंकि अब आई इसके अंदर चल रहा है तो आई की वैल्यू पहली बार में Vivek होगी, फिर हंड्रेड, फिर डी ओ एस करके देख लेते हैं, ठीक है। तो एफ फाइव प्रेस करते हैं, ठीक है। देखिए Vivek हंड्रेड डी ई ओ एस, समझ में आया। वैसे तो ये बाय डिफॉल्ट की पे ही काम करता है, लेकिन आप यहाँ पे कीज लगाएंगे के ई वाई एस, तो ये आई की वैल्यू की रहेगी। आप केवल डिक्शनरी का नाम लिख दीजिएगा तब भी की रहेगा, और ये की लिखेंगे तो ये फंक्शन क्योंकि की ही रिटर्न करेगा तब भी रहेगा। इसको रन करेंगे तो की ही आएगा, ठीक है। देखिए name, roll number, address की आ रहा है, ठीक है। अब इसको क्लोज करते हैं। अब क्या कोई ऐसा तरीका है जिसमें हम लोग की और वैल्यू दोनों को मतलब रन करा सके और दोनों की वैल्यू आ सके लूप के थ्रू? हाँ, एक तरीका है। हम क्या करेंगे, ये आई और कॉमा जे कर देंगे, जे, ठीक है। और यहाँ पे डी डॉट क्या करेंगे, आइटम्स कर देंगे। डी डॉट आइटम्स क्या करता है, की और वैल्यू के पेयर को दिखाता है, आइटम्स, ठीक है। अब इसमें क्योंकि दो चीजें हैं तो दो चीजें को यहाँ पे क्या करेंगे, कॉमा करके जे को भी प्रिंट करेंगे, समझ में आया। ये जो, ये जो आपको दिखाई दे रहा है डी डॉट आइटम्स, ये फंक्शन क्या करेगा, ये की और वैल्यू दोनों के पेयर को रिटर्न करता है। तो यहाँ पे दो, उसको रिसीव करने के लिए दो वेरिएबल भी ले लिया, आई और जे। तो आई की वैल्यू पहले बार में जब ये चलेगा तो आई में की आएगा और जे में क्या आएगा, वैल्यू आएगा, समझ में आ गया, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे करते हैं, इसको क्लियर करते हैं और इसको रन कराते हैं, ठीक है। एफ फाइव करेंगे अगेन, एफ फाइव जैसे ही करेंगे ओके करेंगे तो क्या होगा, देखिए नेम, उसके बाद Vivek, roll number hundred, address, D E O S, समझ में आ गया। तो ये था तरीका जिसके थ्रू हम डिक्शनरी में लूप चला सकते हैं। आशा करता हूँ आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। यदि पहले सब्सक्राइब नहीं किया दोबारा मत कीजिएगा, नहीं तो अनसब्सक्राइब हो जाएगा, ठीक है। और आ, आपके जैसे स्टूडेंट जो हैं जो पाइथन सीखना चाहते हैं ना, तो उनको ये वीडियो जरूर शेयर कीजिए, रिकमेंड कीजिए और बोलिए सब्सक्राइब करने के लिए, ठीक है। कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई कर दूंगा। और ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। तब तक के लिए good bye, have a nice day.